राम नाम जी दोस्तों वेलगेटों में चैनल कंटिवीडल से जरूर किज़ेगा दोस्तों आप इस पेज को देख पा रहे होगे इस पेज को हमने कली मोनटाइज किया था तो दोस्तों देख सकते हो इन स्टिम एड्स के नीचे जहां पर हमें लर्ण और का बटन मिलता ठीक ह वहां से कोई भी बटन नहीं आ रहा है metric क्लिक करके आ रहा है matrix का मतलब होता है कि आपका जो page है वह इन स्ट्रीम एड्ड से monetize हो चुका है ठीक है and हम नीचे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर brand को लब के नीचे जोड़े इ NICK करोंगे तो आपको यहां पर 11 एडस के watchson मिल जाता है णिचे हैं इसका मतलब होता है कि आपका पेज कनफान हो गया है कि in इस्टिम ऐक्षर एड्ट से ढ़ने हैं का से आपको क्या के चीजेंक करने होती है कि आपको बताने वाला हो एंद दोस्तो क्ऱ इनपर्टन टिप्स भी आपको देने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखेगे तो क्या होगा आप इनपर्टन चीजे जो हैं वह अपने पेश पर कर पाहोगे एंड अपने पेज को अपने पेज को पर लाइटाइम कर लोगे कि यहाँ कभी मेरे पेज़ पर कोई प्रब मिलेगा एंड दोस्तों जो में चैनल पर नहीं नीचे लाल वाला बटन दबाए कर दीजिए आपको सब्सक्राइब बेल एक ज़रू दबाएगा जिसके न्यूवीडियो के अपड़िट आपको हमेशे मिलती रहे तो सब्सक्राइब करते हैं अगरकर दिसेबल हो गया डिके डिसेबल मतला कि बंड हो गया कुछ भी जी को तर्यक्स नहीए नहीं कर पा रहे हो तब क्या करोगे आप पेज्फें Senon yes आपको सब कुछ बैकार हो गया, पूरी महनत पर पानी फेरिया, ठीक है, क्योंकि आपका जो पेयाउट सेटिंग था, ठीक है, वो इस आईटी से था, आप जो इस पेज़ पर काम कर रहे थे, वो इस आईडी से थे, तो सब कुछ ये आपके आईडी ही बंद होगी, तो आपक को सेकंड बना लो सेकंड एडी से अपने टभेश पर उसको एडविनना डोठीक hm एडविन तो आपको बनाना आती होगा ठीक कःण को कैसे बनाना आपको अपना मलब के फेज ओसके फिश्पन करने रहर रोल पर जाना आए वहांसे ईडविन सकते और स्वाफ यहां नंताइप करोगी जिसको भी आप एडम bạnा झाल दीजिए एडिटर में आप एंड को और यहांपर पर मलग कि second admin जो है वो एड हो जाएगा ठीक है तो दोस्तों परसली आपको यह कर देना है कि आपको other id से एक admin बना देना है and उस id को आपको रख देना है एक safe जगह पर diary में लिख करके कि जब आपकी इस id में कभी by chance problem होगा तो उस id से आप इस page को access कर पाओगे ठीक है चला पाओगे and दोस्तों और के setting करनी है बहुत ज्यादा important settings बता रहा हूं दोस्तों तो ध्यान से सारी चीजों को देख लिजिए second आपको setting क्या करनी है आपको यहाँ पर monetization में third option मिलेगा payout settings का ठीक है तो आपको इस पर click करना है दोस्तों यहाँ पर आपका जो bank account detail है यह जो होता है यह सिर्फ वही बंदा देख सकता है जिस चीज को जिस id को इसकी access होती है and जो admin होता है ठीक है admin सब admin नहीं देख सकते ल password type करते हैं मैं भी cut कर रहा हूं क्योंकि मैं अभी add नहीं कर रहा हूं मैं बस आपको example दे रहा हूं ठीक है आपको करना है account settings पर click करना है and दोस्तों यहाँ पर सबसे नीचे आओ गया तो आपको एक option मिलता है दोस्तों यहाँ पर ठीक से देख नहीं पा रहे होगे तो दोस् ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पे आउट अकाउट एड्मिन लिख करके आ रहा है ठीक है मतलब कि यहाँ पर हम access देने के लिए payout की access दिखाने के लिए और उसको edit करने के लिए अपडेट करने के लिए हम किसी और को admin बना सकते हैं तो दोस्तों जो आपने backup ID बनाई है अपनी ठीक है कभी बाइचांस अगर कुछ पाब्लम होता है तो उसके लिए जो आपने backup ID बनाई है ठीक है उसको आप यहाँ पर add कर दो ठीक है add करोगी तो क्या होगा in future आपको कभी भी कोई problem हुआ इस ID से जिस ID से आपने speech को monetize किया है तो आप दूसरी ID जो है आप की ठीक है दूसरी ID जो आपने backup के लिए बनाई थी उस ID से कभी भी कुछ update करना होगा तो वह कर पाओगी यह ID आपकी खतम भी होगी ठीक है तब भी आप अपने page पे आपके access होगा ठीक है तो दोस्तों यह दोने चीज़ आपको कर लेनी है दैन दोस्तों इसके बाद क आपके इसको उन कर देना है ठीक है ओफ तो दोस्तों क्या प्रब्लम होती हमाँ दिखा देता हो अभी हमने आपकर वीडियोग करते हैं तो रहनिंग जो मतलब कि क्या रहा है तो यह क्यूं आता है क्योंकि हमने आरंग की आरनिंग देखने की अभी access नहीं दी एक तुछ हम हम यहां पर किलिक करते हैं यहां पर हम इसको ओन करते हैं ठीक है हमने ओन करते हैं हम यहां पर द्वारा वीडियो पर आते हैं यहां पर रिफ्रेश करते हैं स्पेश को सो दोस्तों अभी देख सकते हो अभी हम रिफ्रेश करके दिखाते हैं आपको कि यहां पर इसके बाद क् तब तक आप देख नहीं सकते हैं अब मैं आपको बता देता हूं कि वीडियो को monetize कैसे करना होता है ठीक है तो हम चलते हैं content library फिर ठीक है यहां पर आप देखते तो यह वीडियो है और दोस्तों वीडियो में भी बहुत सरी category होती है कि जिस वीडियो का अब मार्क देख से तो कटा हुआ नहीं है ठीक है तो यह वीडियो मोड़ाइज हो जाएगी तो दोस्तों यहां पर आपको edit post पर क्लिक करना है ठीक है edit post पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका title और description दोनों चीजह होनी चाहिए जो भाई ने अल्रड़ी सेट करके रखा है तो अब यहां पर हम नीचे slide करते हैं तो आपको in stream ads को option मिलेगा तो आप इसको यहां पर देख सेकते हैं नीचे on option मिल जाता है तो इसको आप on कर दीज़े ठीक है on करो के फिर आपको automatic placement करना है automatic placement के बाद आपको नीचे आना है इसको सेफ पर क्लिक कर देना है ठीक है सो सेफ पर हमने क्लिक कर दिया दोस्ता अब देख सकते हैं यह वीडियो अब इसका डॉलर का जो मार्क है वो चेंज हो गया ठीक है कहले कंद है यह वीडियो जो वह अंडर में जया चुक्या है अब यह एंडर में न के बाद महादा आँर आइड़ से बहुत ज्यादा Parmen आपके लिए सबसे जादा इंपॉर्टन जो टिप है ना को मैंने आपको यही बताई है कि आपको अपना बैक आप आइडी दरूर बना करके रखना पे आउट अगाउंड में भी आपका बैक आइडी होना चाहिए और दोस्तों आपका जो बैक आप आइडिया वह एड्मिन अपने पीज पयर पूरी अकसिस दे दो जिसे कि lifetime आपको कभी भी मिस्टेक हो जाए इस आइडी से तो आपके पास एग बैकॉप आइडी होगा जिससे कि आप अपने पेज को कभी भी अकसिस कर पाओंगे कभी भी चला पाओगे तो इसके लिए यह बहुत जाद पर दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजीगा शेर जरूर कर दीजेगा शेर करो कि तो बहुत साथ लोग इस चीज को सीख पाएंगे और मुझे भी सब्कूर्ट मिलेगा एंड दोस्तों जो में चैनल पर नहीं नीच लाला बागा बटन दबागे करदी चैनल को सब्सक्र झाल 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